Hello students, welcome back to CBSETPOINT. आज हम इस लेक्चर में देखेंगे नया चैप्टर जिसका नाम है our environment. अगर मैं बात करूं केवल बायोलॉजी सेक्शन की तो ये चैप्टर हमारा लास्ट चैप्टर होगा बायोलॉजी क्लास टेंथ की। इससे पहले हमने सारे चैप्टर्स को बहुत अच्छे से डिटेल्ड में, हमारा जो तरीका होगा ये हमने बोला कि डिटेल्ड वीडियो हम बनाएंगे हर एक टॉपिक्स की। उसके बाद हम हर एक टॉपिक्स को वन शॉट में भी कंसाइज करेंगे, जैसा टाइम का रिक्वायरमेंट या फिर जैसा टाइम हमें मिलेगा, ठीक है। लेकिन जो भी हमारी पार्ट वाइज वीडियो होती है, मैं बार बार कहता हूँ हम इसको पंद्रह से बीस मिनट या मैक्सिमम बीस से पच्चीस मिनट इसलिए रखते हैं ताकि आप सभी को कन्वीनियंस हो और जल्दी से आप पढ़ सको और सीख सको पंद्रह से बीस मिनट के अंदर, ठीक है। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे our environment के बारे में। चलो, our environment, जैसा कि चैप्टर से अगर मैं बात करूं तो चैप्टर रिलेट करता है ना हमारे environment या फिर हमारे सराउंडिंग्स के बारे में। हम चैप्टर के नाम से ही स्टार्ट करेंगे, पहले समझते हैं कि चैप्टर का नाम our environment ही क्यों है। समझो, <clears throat> आवर का मतलब समझते हो आप, किसी एक का तो environment है नहीं, सबका है। इसका मतलब ये फॉर ऑल, सभी के लिए बात कर रहा है, है ना, सभी के लिए बात हो रही है our environment में। और ये जो environment टर्म है, ये जो environment टर्म है, ये खुद में, ये खुद में एक होलसम है, ये खुद में एक होलसम है, ये खुद में ही एक होलसम है। इस, इस, इसके अंदर काफी कुछ इंक्लूड करता है, ये खुद में, खुद में ये काफी कुछ इंक्लूड करता है। और उसमें से कई ऐसे एबायोटिक्स और कुछ बायोटिक्स फैक्टर भी हैं जिनके बारे में हम फर्दर डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि ये आखिर है क्या। पहले हम चैप्टर को स्टार्ट करेंगे उसके डेफिनेशन से कि आखिर environment का मतलब क्या है। और इस चैप्टर में आप बेसिक्स चीजें बहुत सीखोगे। मैं बार-बार कह रहा हूं, जो बच्चे इलेवेंथ या इलेवेंथ में चल के बायोलॉजी लेंगे, ऑप्ट करेंगे, उनको क्लास ट्वेल्थ में एक सेक्शन मिलता है चार से छह चैप्टर का, जिसको बोलते हैं इकोलॉजी। इकोलॉजी उसमें आप पढ़ोगे environment के बारे में काफी कुछ। यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में दिया हुआ है। सबसे पहले हम जानते हैं कि आखिर environment है क्या। चलो, सबसे पहले हम environment की डेफिनेशन पे आते हैं। कहता क्या है, the environment includes our physical surrounding. जो environment है वो हमारी फिजिकल सराउंडिंग है। What do you mean by this physical surrounding? ये जो फिजिकल सराउंडिंग है ना, ये फिजिकल सराउंडिंग मतलब अगर कभी भी फिजिकली कोई बात हो, फिजिकल, इसका मतलब ऐसी कोई चीज है जिसको हम महसूस कर सकते हैं या फिर हम लोग, अ, आसपास में देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, मतलब कि एबिलिटी या फिर कह सकते हैं कि सेंसेबल कोई चीज हो, मतलब जो हम जिस चीज को महसूस कर सकें या फिर देख सकें, ठीक।
कोई सेंसिबल चीज, ठीक है क्या? जैसे, जैसे क्या हो सकता है, जैसे वाटर, पानी को हम टच कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, एयर, एयर को महसूस कर सकते हैं हम। चलो तो देखो, the environment includes our physical surrounding like जैसे air, water, soil and all the organisms such as plants, animals, human beings and micro organisms. कैसे? याद रखना, मैं बोल रहा हूँ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, इसका मतलब ऐसे जिनको हम नेकेड आई से ना देख सकें। माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब organisms, organisms which we, which we, which we can't see, which we can't see, which we can't see, which we can't see through, which we can't see through, through naked eye, through naked eye. इतनी बात क्लियर है आप सभी को? ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक बेसिक डेफिनेशन दे दी, मुझे तो पता है आप सभी को ये बात पता होगी। चलो, and micro organisms like bacteria and fungi, याद रखना ये बैक्टीरिया और फंजाई क्लास नाइन्थ में है फाइलम्स के बारे में, बट इसी चीज को डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में और अच्छे तरीके से हम इलेवेंथ क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। किसमें? बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में ये सबको अच्छे से डिटेल्ड में हम पढ़ेंगे आगे चल के। इतनी बातें क्लियर हैं? चलो, तो हमको कहा, इसमें क्या पता चला? सबसे पहले हमने देखा क्या, environment की डेफिनेशन देखी है ना। Environment की डेफिनेशन अब आप बता लोगे। देखो, environment इंक्लूड्स, ये जो environment होता है, मैंने कहा ना environment खुद में एक होलसम चीज है जिसके अंदर काफी कुछ इंक्लूड होता है। क्या क्या? जैसे environment इंक्लूड्स क्या क्या, our physical, our physical surroundings like air, water, soil, all the other organisms such as plants, animals, human beings and microorganisms like bacteria and fungi. इन सभी को अपने आसपास जितने भी लिविंग क्रिएचर हैं या फिर नॉन लिविंग क्रिएचर हैं, दोनों का, सबका होलसम, सबको कंबाइन कर दिया जाए तो ये एक तरह का एक environment कहलाता है। इतनी बात क्लियर है क्या? Environment की डेफिनेशन क्लियर है आज के बाद? चलो स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। चलें आगे, चलो और नेक्स्ट देखते हैं आगे।
चलो नेक्स्ट स्लाइड चलें। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद आता है अपना, समझिएगा, इसके बाद है बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल। मतलब देखते कुछ ऐसे, समझो हम लोग वेस्ट की बात कर रहे हैं ना, वेस्टेज की बात कर रहे हैं कि क्या कैसे कौन कौन से वेस्टेज हैं या फिर कौन कौन से किस तरह के वेस्ट होते हैं। देखिए बात करें हम वेस्ट की तो अपने पास देखो एक है अपना बायोडिग्रेडेबल, कैसा? बायोडिग्रेडेबल, और दूसरा है कैसा? Non biodegradable. एक वेस्ट कैसा है? एक वेस्ट है बायोडिग्रेडेबल, दूसरा है नॉन बायोडिग्रेडेबल। समझो, आइए समझते हैं, देखते हैं होता है ये है क्या। All the waste materials produced by the various activities of man and animals are poisonous. समझना बात को, हम या फिर हमारे या फिर आसपास जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उन सब का वेस्ट मटेरियल जो होता है वो जहरीला होता है। किसके लिए? टू सम एक्सटेंट, किसी किसी पॉइंट पे वो जहरीला बन जाता है। And can be divided into, और उसी को हम दो पार्ट में बांटते हैं, जिसको हम उसी को हम दो मेन ग्रुप में बांटते हैं, जिसमें से कि अपना पहला ग्रुप कहलाता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट और सेकंड कहलाता है नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। पहला क्या है? बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। समझना, ध्यान समझो, हम बार बार कहते हैं टर्मिनोलॉजी आप उठाइए, टर्म से समझिए। पहला टर्म है अपना क्या? बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल। सेकंड है अपना नॉन बायोडिग्रेडेबल। मतलब जो काम जो चीज बायोडिग्रेडेबल होगी उसी का उल्टा नॉन वाला होगा। इतनी बात तो आप सभी को क्लियर ही होगी। चलो देखो, बायोडिग्रेडेबल ध्यान समझे, दो शब्द से बना है। एक वर्ड है बायो, सेकंड वर्ड है क्या? डिग्रेडेबल। एक वर्ड है बायो, सेकंड वर्ड क्या है? डिग्रेडेबल। समझो, बायो मतलब कोई लिविंग चीज हो या फिर आ, समझ सकते हो, कोई लिविंग चीज हो। डिग्रेड, डिग्रेड होना मतलब टूटना या फिर डिके होना, टूटना या फिर क्या हो, डिके होना। क्लियर है क्या? अच्छा ये दिख नहीं रहा है, रुको मैं पेन चेंज कर लेता हूँ।
अब दिख रहा? चलो ठीक है, डीके होना समझो, मतलब बायोडिग्रेडेबल ऐसे वेस्ट हैं जो कि किसी लिविंग, लिविंग बोले तो क्या, micro organisms, micro, micro organisms, किसी लिविंग यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के थ्रू तोड़ दिया जाए। मतलब ध्यान समझना, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के थ्रू कोई चीज जब तोड़ दी जाए, मतलब अच्छे से टूट जाए, किसके प्रेजेंस में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के प्रेजेंस में कोई चीज जब टूट जाए उसे बोलेंगे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। वो कैसा वेस्ट है? वो ऐसा वेस्ट है जो कि टूट जाए किसी लिविंग मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मिलके उसे डिकम्पोज कर दें, तो हम उसे बोलेंगे biodegradable waste. Non biodegradable waste क्या है? उसी का उल्टा कर दो, मतलब ये ऐसे वेस्ट हैं जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के प्रेजेंस में, जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के प्रेजेंस में टूटे ना, डज नॉट डिके, जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के प्रेजेंस में टूटे ना। इतनी बात क्लियर है, उसे क्या कहेंगे? Non biodegradable waste. इतनी बात क्लियर है? अगर इतनी बात क्लियर है तो आप आराम से, आराम से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चल, अगर आज के बाद आप सभी को दिख रहा है, थोड़ा बहुत दिख रहा होगा मुझे पता है, अगर आप सभी को आज के बाद ऐसा कोई सिंबल दिखे, इधर एरो से इधर आए, ये एरो इधर आए और ये एरो इधर आए, ऐसा एरो ग्रीन कलर का आप सभी को दिखे किसी भी पैकेट पे या फिर किसी भी डब्बे पे या फिर किसी भी चीज पे, तो समझ लेना कि ये रिसाइकलेबल, कैसा, ये रिसाइकल हो सकता है, री रिसाइकलेबल है ये, मतलब जो भी चीज होगी वो कैसी होगी, उसको रिसाइकल किया जा सकता है आसानी से। समझो बच्चों, अब ये देखो, ये जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है ना, ये अब इसकी एग्जांपल देख लो। मतलब हम किसी फ्रूट्स के छिलके को ले लें, फ्रूट्स का छिलका, वेजिटेबल्स के छिलके को, इसको आप अगर फेंक दोगे कहीं पे, मिट्टी से दबा दोगे, तो कुछ दिन बाद, कुछ महीनों बाद, कुछ हफ्तों बाद वो ना एक तरह का मेन्योर बन जाएगा। कैसे मेन्योर बना, ध्यान समझो। ये जो लिविंग चीज है ना, इसको किसने, इस, इस पे टैग कौन किया, ये फूड किसका, खाना किसका, ये खाना है डिकम्पोजर्स का। डिकम्पोजर्स कौन है? डिकम्पोजर्स एक स्पेशल टाइप के बैक्टीरिया हैं जो क्या करते हैं, पहले पचाते हैं तब खाते हैं। मैंने बार बार कहा है, ये क्या काम करते हैं ना, अपने माउथ से लाइटिक एंजाइम उस फूड पे फेंकते हैं। लाइटिक मतलब मैंने बार बार क्या है, लाइजोजाइम। लाइजोजाइम मतलब ऐसा एंजाइम जो कि तोड़ने का काम करे।
समझो अब ये क्या करेंगे, उस फूड पे लाइटिक एंजाइम मुँह से फेंकेंगे बाहर, तो वो फूड क्या करेगा, टूटेगा, टूट जाएगा, ठीक है, टूट जाएगा तो उसको खा लिए, अब टूट गया मतलब पच गया, अब पच गया तो उसे खा लेंगे। अब खा लिया तो जो टूटा ना, टूट जब टूटा तो उसमें कुछ वेस्टेज भी निकला और कुछ उन, उनका एक्सक्रीटा था, कुछ उनका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट था, वो बन गया एज ए मेन्योर और उसे क्या बोलते हैं हम, ऑर्गेनिक खाद। इतनी बात क्लियर है? चलो स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलें आगे। I hope इतनी बातें आप सभी के जहन में बस गई होंगी, या फिर मैं कह सकता, कह सकता हूँ कि इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, इसके लिए मैं श्योर हूँ। अगर फिर भी आप सभी को किसी कोई डाउट हो तो आप बेशक उसको कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम नेक्स्ट पार्ट में उसका जवाब जरूर देंगे। इतनी बातें क्लियर हैं? चलिए आगे बढ़ें, देखते हैं आगे क्या है। नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए, अब जो चीज मैंने समझा दी उसको वर्डिंग से भी जरा देख लीजिए। आखिर बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है क्या? Those waste materials which can be broken down, those waste materials which can be broken down, टूट जाए, टूट जाए टू नॉन पॉइजनस सब्सटेंस, मतलब जो टूट जाए और टूट के पॉइजनस चीज ना बने, मतलब जहरीली चीज, ऐसा नहीं कि तोड़ तो दिया लेकिन जो बना वो जहर बन गया ना, कोई जहरीली चीज ना बने। In nature is due to course of time, in nature in due course of time, due मतलब जरूरत वा, जरूरत वाले समय, due course of time by the action of micro organisms. किसके, किसके एक्शन से, किसके प्रेजेंस में, अभी मैंने बताया था माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के प्रेजेंस में टूट जाए, लाइक सर्टेन बैक्टीरिया, कुछ bacteria are called biodegradable waste. समझना, ये ऐसे वेस्ट हैं, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट ऐसे वेस्ट हैं जो कि टूट जाए आसानी से, बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के प्रेजेंस में टूट जाए और टूट के जो बने वो कोई जहरीली चीज ना बने, उसे हम कहेंगे बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। इतनी बात क्लियर है क्या? सबसे बेस्ट एग्जांपल देखो, कैटल डंग। कैटल डंग मतलब ruminant, ruminant animals, ruminant animals मतलब आप समझते हैं, मतलब काउ एंड बफेलो।
इतनी बात क्लियर है क्या? रूमिनेंट एनिमल समझो। कैटल डंग मतलब जो पशु होते हैं, जो मतलब कि गाय भैंस हो गई, गाय भैंस गधा, समझो उनका जो एक्सक्रीटा होता है उसे बोलते हैं cattle dung. And composite and compost are common example of biodegradable waste. ये कंपोस्ट क्या है? कंपोस्ट है वर्मी फॉर्म, समझना। कंपोस्ट वो है जो कि कछुआ जानते हैं आप लोग, कछुआ जो वर्मी के प्रेजेंस में, जो कि वर्मी के प्रेजेंस में टूट के वर्मी का जो एक्सक्रीटा हो उसी को हम कंपोस्ट बोलते हैं, इसको जिसको हम आगे चल के बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। चलो नेक्स्ट है biodegradable materials like animal bone, जानवरों की हड्डी, लेदर, टी लीफ चाय पत्ती, वुल ऊन, पेपर कागज, वीट गेहूँ, वुड लकड़ी। है ही मतलब समझते हो ये मतलब अ, ये वेस्ट मटेरियल होता है गेहूँ का छिलका type. Cotton, jute, grass, fruit, vegetable peel, किसका मतलब सब्जियों के छिलके, लीव्स, पत्तियाँ, फ्लावर, केक्स एटसेट्रा, ये सब बायोडिग्रेडेबल हैं। मतलब ये सब क्या होंगे, ये आसानी से टूट सकते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के प्रेजेंस में और टूट के कोई जहरीली चीज नहीं बनाएँगे, फायदे वाली चीज बनेगी। इतनी बात क्लियर है? I hope आप इतना समझ गए होंगे इसको। स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलें आगे, आगे बढ़ें क्या? हो गया स्क्रीनशॉट? चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है अपना नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। वर्डिंग से समझते हैं। देखो, the waste material which can not be broken down, जो टूटे ना, इनटू नॉन पॉइजनस, जो टूटे ना किसी जहरीली चीज में, और harmless substance in nature are called non biodegradable waste. पहली चीज अगर मैं सिंपली बोलूं तो बायोडिग्रेडेबल का उल्टा कर दो, दूसरी चीज ध्यान समझ लो, क्या ये ऐसे हैं जो प्रोडक्ट टूटे ही ना, जब टूटेगा ही नहीं तो चाहे पॉइजनस बने चाहे नॉन पॉइजनस बने, जब कोई चीज टूटेगी ही नहीं तो समझो। एग्जाम्पल बेटा सबसे अच्छा देखना एग्जाम्पल, सबसे बड़ा एग्जाम्पल डीडीटी। डीडीटी का फुल फॉर्म जान लो, डाइक्लोरो डाइफिनाइल डाइक्लो di dichloro diphenyl trichloro trichloro ethane. क्या डीडीटी का फुल फॉर्म समझ लो ध्यान से, डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, समझना। डाइक्लोरो मतलब डाई मतलब दो, क्लोरो मतलब दो क्लोरीन होगा इसमें, दो फिनाइल ग्रुप होगा, ये फिनाइल ग्रुप होगा, समझना। डाइक्लोरो डाइक्लोरो ट्राइक्लोरोइथेन, इथेन पे तीन क्लोरीन होगा फिर से। इसके एग्जांपल्स क्या क्या हैं? डीडीटी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। DDT is one of the most important example of non biodegradable waste. Request है इसको याद रखना। Second one is plastic, polyethene bags, ball point pen refill जो होती है, पेन की रिफिल जो होती है, synthetic fibres, glass objects, metals, metal articles like aluminium can, iron nail, silver foil and radioactive waste. जितने एग्जाम्पल मैंने सर्कल किए हैं they are the most important examples जो आपको याद ही रखने हैं। आप समझो बात को, एग्जाम में आपके गारंटी है दो से चार नंबर में ये आएगा ही आएगा। Define the type of wastage, तो आप उसमें बताएँगे पहली चीज तो वेस्ट क्या है, उसके बाद आप उसके दो टाइप्स बताएँगे, टेबुलर फॉर्म में करना, दो दो पॉइंट बनाना, एक तरफ लिखना बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, एक तरफ लिखना नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। समझो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, आप अपनी कॉपी में किस तरह चीजों को इन्हांस कर सकते हो, किस तरह नंबर और एग्जामिनर को इम्प्रेस कर सकते हो। पहली चीज, आप डायग्रामेटिक चीजों का यूज करो। आप अगर बायो का क्वेश्चंस लिख रहे हो तो जहां पे कुछ जिक्र है किसी पेड़ पौधे का या फूल का, मान लो मैं बात कर रहा हूं, वो बात कर रहा है किसी पॉलिनेशन की, किसकी बात कर रहा है? पॉलिनेशन की। तो आप क्या करो ना, पॉलिनेशन के लिए दो डायग्राम बना दो फट से, इजी है डायग्राम, ऐसे कर दो, ये बना दो, ये क्या है, ये पेटल्स बन गया, तीन ऐसे पेटल्स बना दो, यहाँ पे ऐसे करके दिखा दो, उसका स्टिप्यूल वगैरह बना दो, पेडिसिल बना दो, स्टिप्यूल बना दो, फिर यहाँ पे ये दिखा दो, एंथर दिखा दो, स्टिग्मा दिखा दो, फिर यहाँ पे ये फीमेल दिखा दो। अब क्या करो, इससे इसके फूल से जाके ऐसे ऐसे डॉट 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 दिखा के कीड़ा बना दो, सबसे बेस्ट रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा किसका, पॉलिनेशन, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन दोनों का बेस्ट एग्जांपल। ये कुछ चीजें जो आपकी कॉपी को अलग कर देगा और आपको बहुत अच्छे नंबर दिलाएगा, ठीक है। फिलहाल आइए पॉइंट पे नॉन बायोडिग्रेडेबल के एग्जांपल्स याद रखिएगा। सेकेंडली डीडीटी की बात करते हैं। DDT is non biodegradable waste, so it can be passed along the food chain from crop to man and other animals and birds and harm them. समझना, ये जो डीडीटी है ना, ये बायोडिग्रेडेबल नहीं होता तो ये क्या हो सकता है, ये वेस्ट ना खाने में आ सकता है, फूड चेन में आ सकता है, समझिएगा, ये फूड चेन में आ सकता है, तो उस फूड चेन के थ्रू ये मैन और बर्ड्स आगे तक पास हो सकता है, जो कि ये बहुत हार्मफुल इफेक्ट दिखाता है बॉडी पे।
Non biodegradable waste are the major pollutant of the environment. समझना, जो नॉन बायोडिग्रेडेबल है वो गलेगा ही नहीं, टूटेगा ही नहीं, तो वो क्या काम करेगा environment में? एज ए पॉल्यूटेंट का काम करेगा। याद रखना, ये पॉल्यूटेंट क्या है? पॉल्यूटेंट आर दी वेस्ट या फिर product that contributes in the pollution. मतलब ये पॉल्यूटेंट क्या हुआ? ये पॉल्यूटेंट वो हैं जो कि Pollution में रोल निभाते हैं। क्लियर है? Pollution तो एक तरह का फिनोमिना है, लेकिन वो फिनोमिना कराएगा कौन? पॉल्यूटेंट्स। इतनी बातें क्लियर है? स्क्रीनशॉट लें, फिर आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या है। चलो चलो आज के लिए इतना ही, छोटी छोटी क्लास रखेंगे हम। इसके नेक्स्ट लेक्चर में, यानी कि नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे इकोसिस्टम की, जो कि बहुत ही प्यारा और बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है, आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा, ये मेरी गारंटी है, समझो। चलो आज नया चैप्टर है, छोटा सा मैंने पढ़ा, इसमें बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल मैंने पढ़ाया और थोड़ा सा environment का एग्जाम्पल डिफाइन किया। इसको बस तीन टॉपिक है, मात्र बीस मिनट की वीडियो है, तीन टॉपिक है। इसको आप चाहे टू एक्स पे देख लो, चाहे डेढ़ एक्स पे देख लो, टू एक्स पे देख लोगे दस मिनट में आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा और हमेशा के लिए क्रिस्टल हो जाएगा और आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे अगर इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आएंगे। और इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चंस, मेरी गारंटी है एक से दो क्वेश्चन आने ही आने हैं। इतनी बात क्लियर है? चलो आप अपने एंड से इस तरह मेहनत करते रहो। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ वैल्यू एड हुआ हो, हुआ हो आपके नॉलेज में, तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और जो भी आपको देखना है उस हिसाब से आप कर लें। Thank you for watching.